परेली थाना अलीगंच के गाउं बिच्रा बाल किसनपुर के रहने वाले श्याम बिहारी पुत्र राम सरूप ने आरोप लगाते हुए बताया कि उनका भाई प्रेम सिंग खेत में काम कर रहा था तबी थाने के दो सिपाही बिना बर्दी में आये और प्रेम सिंग को पकड़ कर थाने ले गए थाना ले जाकर एक पुलिस कर्मी ने प्रेम सिंग से नमबर लेकर अपने भाई सियाम बिहारी को फोन कर बताया कि तुमारा भाई थाने में है आकर ले जाओ जब सियाम बिहारी थाने पहुंचा तो प्रेम सिंग थाने मैं नहीं था तो पुलिस कर्मी रजनीस कुमार बर रभी गिरी ने अपने कमरे में बंद कर दिया एक पुलिस बाले ने कहा कि दरोगा हूँ आप मुझसे बात करो सियाम बिहारी से छुडाने के लिए 50,000 रुपए मांगे और कहा कि अ बाई को रात्री 10 बजे चोड़ा और कहा कि अगर किसी को बताया तो दोनों को मुकदमे में फसा कर जेल में सड़वा देंगे त्याम बिहारी ने एससपी दरवार में जाकर अपने उपर हुए अन्याई की कारवाई के लिए गोहार लगाई है अब मोटर साइकल भी लेच ले आई लाने के बाद एक मेरे भाई से नम्मर लिया उसने का कि हम तरोका जी बोलने हैं थाना अलिगंज से आप थाना अलिगंज में आऊओ मैंने गाउबालों को बताई तीन चार लोग हम थाने पहुँचे तो मैंने थाने मेरा भाई नहीं था चार लोग हैं चार लोगं के सामने दिये मैंने पांथ पांथ सो गे नोड़ते सार तो मेरा भाई साड़ यार गंटा बाद छोड़ा अब मुझे गाली देते हैं तो जेल बेजेंगे पता नहीं सर क्यों ले गई वो गूमते थे ऐसे पुलिस वाले पुलिस वाले एक रजन को कौन है मुझे जानकारी नहीं स्किन पता चला थे सर्मुच घट मेरे पास नंबर क्या वेजे अग्रानी पुलिस्ट वे प्रिशाना के सर्क रौत वाले थे नहीं किसमरी रहता हूं यह नहीं जानकारी खेट में काम कर रहा था यह जिए जिए काफी दिन नोगे बात मैं थाने में चकर लगा रहा हूँ, कहीं लगा रहा हूँ, चकर आते आते मुझे प्रिशान होगे, आज सबारी करके आया हूँ.